नमस्कार, स्वागत है आपका hello hope प्रोग्राम में। और आज हमारे गेस्ट हैं माखनलाल यूनिवर्सिटी के नवनिर्वाचित कुलपति श्री KG Suresh. नमस्कार सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सर, हम जानना चाहते हैं कि आपके जो हायर एजुकेशन में आप जुड़े हुए हैं और ख़ास तौर से पत्रकारिता के क्षेत्र में आपका बहुत लंबा अनुभव है, साथ में जो एजुकेशन की फील्ड है उसमें भी आपका काफ़ी लंबे समय से दखल रहा है। कोविड के समय में जो पैंडमिक के टाइम सिचुएशंस चल रही हैं, उस समय में कैसे पत्रकारिता की मूल्यों की रक्षा की जाए, कैसे पत्रकारिता को समझा जाए आज के परिदृश्य में?
देखिए, पत्रकारिता तो वाकई एक चुनौतीपूर्ण समय से गुजर रहा है। इस वक्त अखबारों की बिक्री कम हो गई है, टेलीविज़न के भले संख्या बढ़ गई है दर्शकों की, लेकिन विज्ञापन कम हो गए हैं। कई पत्रकार बेरोज़गार हो गए हैं, कुछ पत्रकारों की मौत हुई है अपने कर्तव्य निर्वहन करते हुए। ऐसे एक परिस्थिति में मीडिया में एक अनिश्चितता है, मीडिया में नौकरियों को लेकर अनिश्चितता है, मीडिया के भविष्य को लेकर कि क्या प्रिंट मीडिया दोबारा वापस आएगी, आ, इसका भविष्य क्या होगा। इस बीच मीडिया पर भी कई किस्म के प्रश्न चिन्ह उठ रहे हैं। आज जिस तरीके का आ, कवरेज होना चाहिए स्वास्थ्य संबंधित, उस पर ज़्यादा फोकस न करके कुछ सेलिब्रिटीज़ पर और कुछ अन्य मुद्दों पर ज़्यादा फोकस जा रहा है। तो क्या मीडिया सही मार्ग पर है? लेकिन इसके बावजूद मैं ये जब कहना चाहूँगा कि मीडिया ने और मीडिया कर्मियों ने वो कोरोना योद्धाओं के अग्रिम पंक्ति में खड़े रहे हैं। उन्होंने अपना जीवन का बलिदान दिया है, उन्होंने प्रयास किया है सूचनाएं जो है लोग जो अपने घरों में बंद हैं उन तक पहुँचे। लेकिन हाँ, किस तरह की खबरें पहुँच रही है, कितना वो विश्वसनीय है, इस पर सवाल है। और इसमें मीडिया कर्मियों का ये और मीडिया घरानों का ये दायित्व बन जाता है कि मीडिया का विश्वसनीयता बनाए रखें। बहुत सारे ऊहापोह है, संशय है समाज में, कई किस्म के अटकलें हैं कोरोना को लेकर। तो लोगों को मीडिया का काम सूचित करना और शिक्षित करना ही नहीं, प्रेरित करना भी है। समाज को जागरूक करना है कोरोना के बारे में और उनको कोरोना से उत्पन्न जो दिक्कतें हैं उसका सामना कैसे आम जनता करे, उसके लिए भी उनको तैयार करना है। तो मीडिया की दायित्व तो बहुत बढ़ जाती है और कठिन है, लेकिन असंभव नहीं है।
सर, जो स्टूडेंट्स जर्नलिज्म को ज्वाइन करने वाले हैं या जर्नलिज्म पढ़ रहे हैं, उनके लिए आने वाले समय के लिए कोई संदेश आप देना चाहेंगे?
मैं तो इतना ही कहना चाहूँगा कि आने वाले भविष्य बहुत उज्जवल होगा। मीडिया एक संक्रमण काल से गुजर के निकल रही है इस टाइम। जब वो बाहर आएगी तो हम एक बेहतर, स्वच्छ, स्वस्थ दुनिया में होंगे, अपना कदम रख रहे होंगे। और इसमें मीडिया कर्मियों का भी भूमिका कुछ अलग ही होगा। स्वस्थ पत्रकारिता, स्वास्थ्य से संबंधित पत्रकारिता, विश्वसनीय पत्रकारिता, इसमें लोगों का ज़्यादा भरोसा होगा। तो इसलिए जो छात्र हैं उनको निराश होने की आवश्यकता नहीं है। उनको सतत अध्ययन करने का ये अच्छा अवसर है और आज नए प्रयोग, नए तकनीक के माध्यम से करके वो आने वाले जो मीडिया में जो ऐसा युग जहां दर्शक, पाठक, श्रोता जिस माध्यम से सुनना चाहते हैं उसके लिए अपने आप को तैयार करें, उस हिसाब से कंटेंट तैयार करें, उसका वो रियाज करना शुरू कर दें। उनके लिए इससे बेहतर कोई अवसर हो नहीं सकता। और वो ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें, लिखें, लिखने का अभ्यास करें। मुझे लगता है कि वक्त का सदुपयोग करना बहुत आवश्यक है। मैंने जैसे कहा कि मुश्किल है, नामुमकिन नहीं।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर।
धन्यवाद।
जैसा कि हमारे KG Suresh सर ने बताया सबको कि दिल नाउम्मीद तो नहीं, नाकाम ही तो है। यानी ये संक्रमण काल, जैसे ही इस संक्रमण काल को हम बीतता हुआ देखेंगे, वैसे ही बहुत जल्दी ही पत्रकारिता के क्षेत्र में भी कुछ सकारात्मक परिवर्तन होंगे और निश्चित ही ये दौर आने वाले पत्रकारों के लिए और पत्रकारिता करने वालों के लिए एक शुभ संदेश लेकर आएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।